निर्गमन ग्रंथ अध्याय बारह। प्रभु ने मिस्र देश में मूसा और हारून से कहा, यह तुम्हारे लिए आदिमास होगा। तुम इसे वर्ष का पहला महीना मान लो। इज़राइल के सारे समुदाय को यह आदेश दो, इस महीने के दसवें दिन हर एक परिवार एक एक मेमना तैयार रखेगा। यदि मेमना खाने के लिए किसी परिवार में कम लोग हों तो ज़रूरत के अनुसार पास वाले घर से लोगों को बुलाओ। खाने वालों की संख्या निश्चित करने में हर एक की खाने की रुचि का ध्यान रखो। उस मेमने में कोई दोष न हो, वह नर हो और एक साल का, वह भेड़ा हो अथवा बकरा। महीने के दसवें दिन तक उसे रख लो। शाम को सब इजरायली उसका वध करेंगे। जिन घरों में मेमना खाया जाएगा, दरवाजों की चौखट पर उसका लहू पोत दिया जाए। उसी रात बेखमीर रोटी और कड़वे साग के साथ मेमने का भुना हुआ मांस खाया जाएगा। इसमें से कच्चा या उबला हुआ कुछ मत खाओ, बल्कि सिर, पैरों और अंतड़ियों के साथ पूरे को आग में भूनकर खाओ। अगले दिन के लिए कुछ भी नहीं रखा जाएगा। जो कुछ बच गया हो उसे भोर के पहले ही जला दोगे। तुम लोग चप्पल पहनकर, कमर कसकर तथा हाथ में डंडा लिए खाओगे। तुम जल्दी जल्दी खाओगे, क्योंकि यह प्रभु का पास्का है। उसी रात मैं प्रभु मिस्र देश का परिभ्रमण करूंगा। मिस्र देश में मनुष्यों और पशुओं के सभी पहलौठे बच्चों को मार डालूंगा और मिस्र के सभी देवताओं को भी दंड दूंगा। तुम लोहे पोत कर दिखा दोगे कि तुम किन घरों में रहते हो। वह लहू देखकर मैं तुम लोगों को छोड़ दूंगा। इस तरह जब मैं मिस्र देश को दंड दूंगा, तुम विपत्ति से बच जाओगे। तुम उस दिन का स्मरण रखोगे और उसे प्रभु के आदर में पर्व के रूप में मनाओगे। तुम उसे सभी पीढ़ियों के लिए अनंत काल तक पर्व घोषित करोगे। तुम्हें सात दिन बेखमीर रोटी खानी होगी। तुम पहले दिन अपने घरों से खमीर बाहर कर दो। यदि कोई पहले और सातवें दिन के बीच खमीरी रोटी खाएगा तो वह इजरायली समुदाय से बहिष्कृत कर दिया जाएगा। पहले और सातवें दिन तुम धर्म सभा करोगे। अपने लिए भोजन के प्रबंध के सिवा इन दिनों कोई दूसरा काम नहीं करोगे। तुम्हें बेखमीर रोटियों का पर्व मनाना होगा, क्योंकि वह वही दिन होगा जिस दिन मैं तुम्हारे सारे समुदाय को मिस्र देश से निकाल लाया हूँ।
इसलिए तुम यह दिन चिरस्थायी आदेश के रूप में पीढ़ी दर पीढ़ी मनाना। पहले महीने के चौदहवें दिन की शाम को, इस महीने के इक्कीसवें दिन की शाम तक तुम्हें बेखमीर रोटी खानी होगी। सात दिन तक तुम्हारे घर में कोई खमीर ना हो। यदि कोई खमीर रोटी खाएगा तो वह इजरायली समुदाय से बहिष्कृत किया जाएगा, चाहे वह प्रवासी हो चाहे इजरायली। तुम कोई खमीरी रोटी मत खाना। अपने सब निवास स्थानों में तुम बेखमीर रोटी ही खाना। मूसा ने सभी इजरायली नेताओं को बुलाकर उनसे कहा, अपने अपने परिवारों के लिए मेमनों का प्रबंध करने जाओ और पास्का मेमना का वध करो। तब तुम जूफा का गुच्छा बर्तन में रखे हुए रक्त में डुबोए और बर्तन का रक्त चौखट और द्वार के दोनों बाजुओं पर लगाओ। तुम लोगों में कोई सवेरे तक अपने घर के द्वार से बाहर ना निकले। प्रभु देश का परिभ्रमण करते हुए मिस्रियों को मार डालेगा। जब वह चौखट और द्वार के दोनों बाजुओं पर वह रक्त देखेगा तो वह उस द्वार के सामने से आगे निकल जाएगा और तुम्हें मरने के लिए विनाश को तुम्हारे घर के अंदर जाने नहीं देगा। तुम और तुम्हारे संतान एक चिरस्थायी प्रथा के रूप में इस आदेश का पालन करती रहोगी। जब तुम उस देश में प्रवेश करोगे जिसे प्रभु अपनी प्रतिज्ञा के अनुसार तुम्हें प्रदान करेगा, तो तुम इस प्रथा का पालन करते रहो। यदि तुम्हारी संतान तुमसे पूछेगी कि आपकी इस प्रथा का क्या अर्थ है, तो तुम उससे कहोगे, यह प्रभु के आदर में पास्का का बलिदान है, जब प्रभु ने मिस्रियों को मारा था। जब प्रभु ने मिस्रियों को मारा था तो वह मिस्र में रहने वाले इजरायलियों के घरों के सामने से आगे निकल गया था और उसने हमारे घरों को छोड़ दिया था। यह सुनकर लोगों ने घुटने टेक कर दंडवत किया। इसके बाद इजरायली लोग ऐसा ही करने लगे। प्रभु ने मूसा और हारून को जैसी आज्ञा दी थी, उन्होंने वैसा ही किया। प्रभु ने आधी रात को मिस्र देश के सब पहलौठों, सिंहासन पर विराजमान फिरौन के पहलौठे से लेकर बंदी गृह में पड़े हुए कैदी के पहलौठे और पशुओं के पहलौठे बच्चों तक को मार डाला। रात में फिरौन, उसके सब पदाधिकारी और सब मिस्री जाग गए। मिस्र में बड़ा हाहाकार मच गया, क्योंकि ऐसा एक भी घर नहीं था जिसमें कोई ना मरा हो। तब रात में ही फिरौन ने मूसा और हारून को बुलवा कर कहा, उठो, तुम दोनों इजरायलियों को लेकर मेरी प्रजा के यहाँ से चले जाओ। जाओ, तुमने जैसा कहा था वैसा ही प्रभु की पूजा करो।
जैसा तुमने कहा, अपनी भेड़ बकरियों, अपने गाय बैलों को भी लेते जाओ। अब जाओ और मुझे आशीर्वाद दो। इस समय मिस्री उन लोगों को जल्द से जल्द देश से बाहर निकाल देना चाहते थे, क्योंकि वे सोचते थे कि कहीं ऐसा ना हो कि हम सब भी मर जाएं। इसलिए लोगों ने अपना आटा खमीरी होने के लिए सिर्फ गूंधे हुए रूप में ले लिया और गूंधने के बर्तनों को भी अपनी अपनी चादरों में बांधकर कंधों पर रख लिया। मूसा के कहने के अनुसार इजरायलियों ने मिस्रियों से चांदी, सोने के आभूषण और कपड़े भी मांग लिए। प्रभु ने मिस्रियों की दृष्टि में इजरायलियों को कृपा पात्र बना दिया, इसलिए उन्होंने जो कुछ मांगा मिस्रियों ने उन्हें दे दिया। इस तरह उन्होंने मिस्रियों को लूट लिया। इजरायलियों ने रामसेस से सुकोत की ओर प्रस्थान किया। बच्चों और स्त्रियों के अतिरिक्त पैदल चलने वाले पुरुषों की संख्या लगभग छह लाख थी। बहुत से परदेसी उनके साथ हो लिए और भेड़ बकरियों तथा बैल गायों के बहुत भारी झुंड भी। वे मिस्र से जो गूंधा हुआ आटा अपने साथ ले गए थे, उन्होंने उसकी बेखमीर रोटियां पकाई। उनके पास खमीर नहीं था, क्योंकि वे इतनी जल्दी में मिस्र से निकाल दिए गए थे कि उन्होंने रास्ते के लिए भोजन तैयार करने का समय तक नहीं मिला था। इजरायली 430 वर्ष तक मिस्र में रहे थे। जिस दिन ये 430 वर्ष समाप्त हुए, उसी दिन प्रभु की समस्त प्रजा मिस्र से निकल गई। प्रभु उस रात जागरण करता रहा, जिससे वह इजरायलियों को मिस्र से बाहर ले जाए। इसलिए समस्त इजरायली पीढ़ी दर पीढ़ी उसी रात को प्रभु के आदर में जागरण करते हैं। प्रभु ने मूसा और हारून को यह आज्ञा दी, पास्का भोज संबंधी आदेश यह है कि कोई भी विदेशी उसमें सम्मिलित ना हो, लेकिन तुम्हारे द्वारा खतना किए जाने के बाद तुम्हारा कोई भी दास उसमें सम्मिलित हो सकता है। कोई भी विदेशी या मजदूरी करने वाला नौकर उसमें सम्मिलित नहीं होगा। वह एक ही घर के अंदर खाया जाएगा। तुम उसके मांस का कुछ भी घर के बाहर नहीं ले जाओगे। तुम उसकी एक भी हड्डी नहीं तोड़ोगे। इजरायलियों का सारा समुदाय यह पर्व मनाएगा। यदि तुम्हारे साथ प्रवासी के समान रहते हुए कोई विदेशी प्रभु के लिए पास्का मनाना चाहता हो, तो उसके यहाँ प्रत्येक पुरुष का खतना किया जाए। इसके बाद ही वह उसमें सम्मिलित हो सकेगा, क्योंकि तब वह देश का निवासी समझा जाएगा। कोई बेखतना व्यक्ति उसे नहीं खा सकेगा। मूल निवासी और तुम्हारे साथ रहने वाले विदेशी दोनों के लिए यह नियम लागू होगा। सब इजरायलियों ने ऐसा ही किया। प्रभु ने मूसा और हारून को जैसी आज्ञा दी थी, लोगों ने भी वैसा ही किया।
उसी दिन प्रभु इज़राइलियों को, उनके पूरे समुदाय को मिस्र देश से बाहर निकाल लाया।
स्तोत्र ग्रंथ अध्याय अड़तीस। प्रभु क्रोध हुए बिना मुझे दंड दे, कोप किए बिना मेरा सुधार कर। तेरे बाणों ने मुझे छेदा है, तेरे हाथ ने मुझे मारा है। तेरे क्रोध के कारण मेरा सारा शरीर क्षत विक्षत है। मेरे पाप के कारण मेरी समस्त हड्डियाँ छींच रही है। मेरे अपराधों का ढेर मेरे सिर से भी ऊंचा हो गया है। भारी बोझ की तरह मैं उन्हें ढोने में असमर्थ हूँ। मेरी मूर्खता के कारण मेरे घावों में पीव पड़ गई और उनसे दुर्गंध आती है। मैं झुक गया हूँ, अत्यंत दुर्बल हूँ और दिन भर उदास चलता फिरता हूँ। मेरी कमर में जलन है, मेरा सारा शरीर अस्वस्थ है। मैं पांगु और टूटा हुआ हूँ, हृदय की पीड़ा से कराहता हूँ। प्रभु, तू मेरे सब मनोरथ जानता है, मेरी आहें तुझसे छिपी नहीं है। मेरा हृदय धड़कता है, मेरी शक्ति चुक गई है, मेरी आँखों की ज्योति भी बुझ गई है। मेरे घाव देखकर मेरे मित्र और साथी मेरे पास नहीं आते, मेरे पड़ोसी दूर खड़े रहते हैं। जो मुझे मारना चाहते हैं उन्होंने मेरे लिए फंदे बिछाए हैं। जो मेरी दुर्गति की कामना करते हैं उन्होंने मेरे विरुद्ध षड्यंत्र रचा है और वे दिन भर मेरी चुगली खाते हैं। मैं बहरे की तरह कुछ नहीं सुनता, गूंगे की तरह मुंह नहीं खोलता। मैं उस मनुष्य के सदृश बन गया हूँ जो ना तो सुनता और ना जवाब देता है। प्रभु, मुझे तेरा ही भरोसा है। प्रभु मेरे ईश्वर, तू अवश्य उत्तर देगा। मैं कहता था, उन्हें मुझ पर हंसने का अवसर ना मिले। जब मेरे पैर फिसलते हों तो वे मुझ पर विजयी ना हों। देख, मैं लड़खड़ाकर गिरने को हूँ, मेरी वेदना जाने का नाम नहीं लेती। मैं अपना अपराध स्वीकार करता हूँ, अपने पाप के कारण अशांत हूँ। जो आकरण मेरे शत्रु हैं वे शक्तिशाली हैं, जो नाहक मेरे बैरी हैं वे असंख्य हैं। जो मुझसे भलाई का बदला बुराई से चुकाते हैं वे मेरी भलाई के कारण मुझ पर दोष लगाते हैं। प्रभु, मुझे ना त्याग, मेरे ईश्वर मुझसे दूर ना जा। प्रभु मेरे उद्धारक, शीघ्र ही मेरी सहायता कर।
संत मत्ती का सुसमाचार अध्याय 21। जब ईसा मंदिर पहुंच गए थे और शिक्षा दे रहे थे तो महायाजक और जनता के नेता उनके पास आकर बोले, आप किस अधिकार से यह सब कर रहे हैं? किसने आपको यह अधिकार दिया? ईसा ने उन्हें उत्तर दिया, मैं भी आप लोगों से एक प्रश्न पूछना चाहता हूँ। यदि आप मुझे इसका उत्तर देंगे तो मैं भी आपको बता दूंगा कि मैं किस अधिकार से यह सब कर रहा हूँ। यूहन्ना का बपतिस्मा कहाँ का था, स्वर्ग का अथवा मनुष्यों का? वे यह कहते हुए आपस में परामर्श करते थे, यदि हम कहें स्वर्ग का तो यह हमसे कहेंगे, तब आप लोगों ने उस पर विश्वास क्यों नहीं किया? यदि हम कहें मनुष्यों का, तो जनता से डर है, क्योंकि सब यूहन्ना को नबी मानते हैं। इसलिए उन्होंने ईसा को उत्तर दिया, हम नहीं जानते। इस पर ईसा ने उनसे कहा, तब मैं भी आप लोगों को नहीं बताऊंगा कि मैं किस अधिकार से यह सब कर रहा हूं। तुम लोगों का क्या विचार है? किसी मनुष्यों के दो पुत्र थे। उसने पहले के पास जाकर कहा, बेटा जाओ, आज दाखबारी में काम करो। उसने उत्तर दिया, मैं नहीं जाऊंगा, किंतु बाद में उसे पश्चाताप हुआ और वह गया। पिता ने दूसरे पुत्र के पास जाकर यही कहा। उसने उत्तर दिया, जी हाँ पिताजी, किंतु वह नहीं गया। दोनों में से किसने अपने पिता की इच्छा पूरी की? उन्होंने ईसा को उत्तर दिया, पहले ने। इस पर ईसा ने उनसे कहा, मैं तुम लोगों से यह कहता हूं, नाकेदार और वैश्याएं तुम लोगों से पहले ईश्वर के राज्य में प्रवेश करेंगे। यूहन्ना तुम्हें धार्मिकता का मार्ग दिखाने आया और तुम लोगों ने उस पर विश्वास नहीं किया, परंतु नाकेदारों और वैश्याओं ने उस पर विश्वास किया। यह देखकर तुम्हें बाद में भी पश्चाताप नहीं हुआ और तुम लोगों ने उस पर विश्वास नहीं किया।
एक दूसरा दृष्टांत सुनो। किसी भूमिधार ने दाख की बारी लगवाई, उसके चारों ओर घेरा बनवाया, उसमें रस का कुंड खुदवाया और पक्का मचान बनवाया। तब उसे असामियों को पट्टे पर देकर वह परदेश चला गया। फसल का समय आने पर उसने फसल का हिस्सा वसूल करने के लिए असामियों के पास अपने नौकरों को भेजा, किंतु असामियों ने उसके नौकरों को पकड़कर उनमें से किसी को मारा पीटा, किसी की हत्या कर दी और किसी को पत्थरों से मार डाला। इसके बाद उसने पहले से अधिक नौकरों को भेजा और असामियों ने उनके साथ भी वैसा ही किया। अंत में उसने यह सोचकर अपने पुत्र को उनके पास भेजा कि वे मेरे पुत्र का आदर करेंगे। किंतु पुत्र को देखकर असामियों ने एक दूसरे से कहा, यह तो उत्तराधिकारी है, चलो हम इसे मार डालें और इसकी विरासत पर कब्जा कर लें। उन्होंने उसे पकड़ लिया और दाखबारी से बाहर निकालकर मार डाला। जब दाखबारी का स्वामी लौटेगा तो वह उन असामियों का क्या करेगा? उन्होंने ईसा से कहा, वह उन दुष्टों का सर्वनाश करेगा और अपनी दाखबारी का पट्टा दूसरे असामियों को देगा जो समय पर फसल का हिस्सा देते रहेंगे। ईसा ने उनसे कहा, क्या तुम लोगों ने धर्म ग्रंथ में कभी यह नहीं पढ़ा, कारीगरों ने जिस पत्थर को बेकार समझकर निकाल दिया था वही कोने का पत्थर बन गया है। यह प्रभु का कार्य है, यह हमारी दृष्टि में अपूर्व है। इसलिए मैं तुम लोगों से कहता हूँ, स्वर्ग का राज्य तुमसे ले लिया जाएगा और ऐसे राष्ट्रों को दिया जाएगा जो इसका उचित फल उत्पन्न करेगा। जो इस पत्थर पर गिरेगा वह चूर-चूर हो जाएगा और जिस पर वह पत्थर गिरेगा उसको पीस डालेगा। महायाजक और फरीसी उनके दृष्टांत सुनकर समझ गए कि वह हमारे विषय में कह रहे हैं। वे उन्हें गिरफ्तार करना चाहते थे, किंतु वे जनता से डरते थे, क्योंकि वह ईसा को नबी मानती थी।